दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है आज आपके लिए। आज उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा नया परीक्षा कैलेंडर जारी कर दिया गया है। दोस्तों हम आशा करते हैं कि कोरोना काल जल्दी ही समाप्त हो जाएगा और इसी संभावना को दृष्टिगत रखते हुए परीक्षा की नई तिथियां आयोग द्वारा घोषित कर दी गई हैं। आयोग ने स्पष्ट भी किया है कि पूर्व में जो परीक्षा कैलेंडर संबंधी विज्ञप्ति जारी की गई थी तो उसमें निर्धारित तिथि पर परीक्षाएं नहीं आयोजित हो पाई थीं और कोरोना वायरस महामारी के कारण सभी परीक्षाएं टालनी पड़ी थीं। अब जबकि आज संभावित परीक्षा कैलेंडर जारी हो गया है तो आप अभी से परीक्षा की तिथियों के अनुसार अपनी तैयारी पर केंद्रित हो जाइए और पूरे मनोयोग से अपनी तैयारी करिए। आप जानते ही हैं कि लॉकडाउन में लोगों को कितना मानसिक दबाव और उहापोह की स्थिति का सामना करना पड़ा है। काफ़ी लोगों की तैयारी इससे प्रभावित हुई है, क्योंकि जो दोस्त दिल्ली, प्रयागराज, लखनऊ आदि बड़े शहरों में रहकर तैयारी कर रहे थे उनकी तैयारी तो प्रभावित हुई ही है। और कुल मिलाकर मान के चलिए कि तीन महीने आपकी तैयारी बहुत ही बुरे दौर से गुजरी है, निगेटिव स्तर है आपका। और जो कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी इन समस्याओं और परेशानियों के बावजूद भी अपनी तैयारी को जारी रखे हुए हैं। प्रतियोगियों के ऊपर, जो भी प्रतियोगी दोस्त हैं हमारे, उनके ऊपर कोरोना की वजह से लॉकडाउन का असर ज़रूर पड़ा है। अब जबकि परीक्षा तिथियां घोषित हो गई हैं तो आप इसी के अनुसार अपनी रणनीति बनाइए और अभी से पूरी गंभीरता से तैयारी में जुट जाइए। और आइए देख लेते हैं, प्रमुख परीक्षाओं पर एक नज़र डाल लेते हैं। तो आयोग द्वारा जो ये कैलेंडर जारी किया गया है उसमें पहले नंबर पे है दोस्तों सहायक अभियोजन अधिकारी मुख्य परीक्षा 2018। तो ये 18 जुलाई 2020 से इसकी तिथि संभावित की गई है। तो महत्वपूर्ण है, जो लोग एपीओ मुख्य परीक्षा देने वाले हैं वो 18 जुलाई से, अब मान के चलिए केवल एक महीने का समय रह गया है, तो आप पूरी गंभीरता से जुट जाइए। और देखिए 2019 मुख्य परीक्षा ये 25 जुलाई 2020 से आयोजित होनी है, जो कि आयोग निश्चित कर रहा है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है 2019 मुख्य परीक्षा पीसीएस अपर पीसीएस मुख्य परीक्षा 25 जुलाई 2020 से आयोजित होनी है। एक महीने का समय है, जुलाई लास्ट में होना है, जून चल ही रहा है, एक महीने का समय है मुश्किल से आपके पास, अभी से जुट जाइए। हो सकता हो कुछ दोस्तों के पास अध्ययन सामग्री कमी हो या उनके पास अभी उपलब्ध न हो, लेकिन आप किसी भी तरह से अपने संसाधन, तैयारी के संसाधन एकत्र करिए और अभी से तैयारी में जुट जाइए दोस्तों। एक देखिए महत्वपूर्ण परीक्षा तीसरे नंबर पर खंड शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 2019 है, beo 2019, जो कि 22 मार्च को आयोजित होनी थी, सब कैंसिल हुआ जब, अब इसकी नई तिथि 16 अगस्त 2020 है। 16 अगस्त 2020।
आपके लिए दो महीने का समय है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण परीक्षा है। आप इसके लिए पहले तो तैयार थे ही, बीच में समय काफ़ी निकल गया, तैयारी प्रभावित हुई है, लेकिन 16 अगस्त को ध्यान में रखकर खंड शिक्षा अधिकारी की तैयारी करने वाले दोस्त अभी से जुट जाएं। कंप्यूटर सहायक परीक्षा जो है 2019 ये 23 अगस्त को होनी है अगले हफ्ते में, मतलब खंड शिक्षा अधिकारी के नेक्स्ट वीक ये कंप्यूटर सहायक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग परीक्षा। जैसा कि हम लोगों ने चर्चा किया था, मैंने चर्चा किया था कि परीक्षाएं जैसे ही लॉकडाउन की स्थिति सुधरती है, आयोग परीक्षाएं बहुत जल्दी जल्दी आयोजित कराएगा। तो देखिए एक हफ्ते का समय दे रहा है जो beo का पेपर है और उसके बाद कंप्यूटर सहायक के पेपर में। समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी जो प्रारंभिक परीक्षा 2016 की होनी है, ये 13 सितंबर को इसकी तिथि घोषित की गई है, 13 सितंबर 2020। इसके लिए भी काफ़ी दोस्त लगे हुए थे, तो उसके लिए बहुत अच्छे से तैयार करिए आप लोग। परीक्षाएं लगातार होनी हैं, जो ये कैलेंडर जारी किया गया है, विज्ञप्ति जारी की गई है परीक्षाओं के लिए 2020 में आयोजित होने वाली परीक्षाओं के लिए, तो 18 जुलाई से संभावित है अगर सब कुछ सामान्य रहा और भगवान करें ये परीक्षाएं जल्दी से आयोजित हों और कोरोना वायरस जो महामारी का प्रकोप है ये जल्दी से समाप्त हो। तो समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी प्रारंभिक परीक्षा 13 सितंबर को, सहायक वन संरक्षक और क्षेत्रीय वन अधिकारी मुख्य परीक्षा 2019 की ये 19 सितंबर 2020 से 19/9/2020 से आयोजित होनी है। इसके अलावा देखिए एक महत्वपूर्ण, बहुत ही महत्वपूर्ण आपका पीसीएस 2020 सातवें क्रमांक पे है, सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2020 और सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी जो प्रारंभिक परीक्षा 2020 की है, इसकी तिथि है आपकी 11 अक्टूबर 2020। बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए, सीटें भी हैं पर्याप्त, आपने फॉर्म भी अप्लाई कर दिया होगा, लेकिन इस परीक्षा के लिए भी आप लोग अच्छे से लगिए। जो लोग खंड शिक्षा अधिकारी के लिए तैयारी कर रहे हैं, जिनको परीक्षाएं देनी हैं, वो तो खैर इस परीक्षा के लिए पढ़ाई करेंगे, तो उसमें उनका ये अपर पीसीएस 2020 के लिए भी तैयारी होती जाएगी। लेकिन अभी मान लीजिए 11 अक्टूबर को ये परीक्षा पीसीएस 2020 आयोजित होनी है, तो अभी समय काफ़ी है, जून चल रहा है, जुलाई, अगस्त, सितंबर, 3 महीने पर्याप्त समय है आपके पास, बहुत अच्छे से तैयार करिए। सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा सामान्य चयन विशेष चयन परीक्षा 1 नवंबर को इसकी तिथि घोषित की गई है। इसके अलावा उद्योग विभाग के अंतर्गत सहायक प्रबंधक और गैर तकनीकी जो स्क्रीनिंग परीक्षा है 22 नवंबर को है। खंड शिक्षा अधिकारी मुख्य परीक्षा दोस्तों, खंड शिक्षा अधिकारी प्रारंभिक परीक्षा जो कि 16 अगस्त को संभावित है, संभावित तिथि दी गई है, इसकी मुख्य परीक्षा 6 दिसंबर से होनी है। इसके इस तिथि को भी आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। और समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी R O A R O जो मुख्य परीक्षा है ये 22/12/2020, 22 दिसंबर से इसकी संभावना व्यक्त की गई है कि ये इसी तिथि पे होगी। और देखिए, जो प्रारंभिक परीक्षा पीसीएस प्री 11 अक्टूबर को है, इसकी मुख्य परीक्षा की जो संभावित तिथि है ये 22 जनवरी से है। तो आपके पास तीन महीने का समय मुख्य परीक्षा के लिए रहेगा। आप प्रारंभिक जो दोस्त केवल पीसीएस, अपर पीसीएस परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं, वो अभी से प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा दोनों को ध्यान में रखते हुए कार्य करें, काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए। इसके अलावा देखिए, सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी मुख्य परीक्षा 2020, ये इसकी तिथि जो दे रहा है ये 13 फरवरी 2021 से। तो महत्वपूर्ण है, आयोग द्वारा काफ़ी सावधानी से देखिए ये परीक्षाओं की तिथियां घोषित की गई हैं और हम आशा ही कर सकते हैं कि कोरोना का जो ये प्रकोप है ये थमे और परीक्षाएं इस कैलेंडर के अनुसार इन्हीं तिथियों पे आयोजित हों। तो दोस्तों, पूरे तन्मयता और मनोयोग से अपनी तैयारी जारी रखें। आगे आने वाली परीक्षाएं इन्हीं तिथियों पर हों, इसी आशा और संभावना के साथ आपको आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद, नमस्कार।